तो और भाई क्या हाल चाल सबका? आज हम लोग बात करने जा रहे हैं हाउस ऑफ ड्रैगन के एपिसोड सेवन के बारे में, जिसका नाम है ड्रिफ्ट मार्क। तो हम लोग लास्ट एपिसोड में देखते हैं कैसे लेला वेलेरियन का जो ड्रैगन होता है वेगार, वो उसे ऑर्डर दे देती है और वो उसे फायर करके मार डालता है। तो इस समय हम लोग देखते हैं कि लेना वेलेरियन का फ्यूनरल हो रहा होता है और हम हमें ये भी पता चलता है जो ऑटो हाई टावर होता है वो लास्ट एपिसोड के इवेंट के बाद अब वापस हैंड ऑफ द किंग बन चुका है। आपको बता देता हूँ कि लास्ट एपिसोड में कैसे हार्विन स्ट्रॉन्ग मर चुका था, उसके फादर भी मर चुके थे क्योंकि उनके जो हार्विन स्ट्रॉन्ग का भाई था लैलिस, उसी ने ऑर्डर देके उनको मरवा दिया था। वहीं डेमन और rhaneyra की भी अब ये एक तरह का रीयूनियन होता है कि क्योंकि ये लोग भी बहुत अब सालों बाद मिल रहे होते हैं और उनकी तो आंखों ही आंखों में कुछ बात चल रही होती है और इस चीज़ को एलिसेंट भी नोटिस कर रही होती है, बहुत उसको घृणता भरी नज़रों से देख रही होती है वो rhaneyra को। किंग वेसेरिस की अगर हम लोग बात करें तो वो भी डेमन को देख रहा होता है और वो फिर उसे ऑफर करता है कि आप वापस आओ, यहीं पे रहो, क्योंकि आपको याद होगा कि कैसे वो गुस्सा जाता है rhaneyra और डेमन के कांड के बारे में जब उसे पता चलता है तो बट उसे वो ऑफर करता है कि तुम वापस आ सकते हो किंग्स लैंडिंग में, बट डेमन उस ऑफर को बहुत मानने के सुख में नहीं रहता है। अब फिर वापस किंग जाने लगता है बेड में और आपको ये भी बता दूं कि इनकी अब जो हालत है वो भी बहुत ख़राब सी हो चुकी है। वो जब एलिसेंट को जाता है तो वो एलिसेंट को एलिसेंट ना बोल के एमा, उसकी फर्स्ट वाइफ का नाम लेता है, जिससे एलिसेंट बहुत ऑफकोर्स खुश नज़र नहीं आती है क्योंकि उसका ऐसे भी मूड ख़राब हुआ हो रहता है जब rhaneyra और डेमन एक दूसरे को देख रहे होते हैं। और फिर हम देखते हैं कि जो एगन होता है, जो एलिसेंट और किंग वेसेरिस का बेटा होता है, सबसे बड़ा बेटा एगन सेकंड, वो कहीं पे दारू वारू पी के पड़ा रहता है और फिर उसको ऑटो जाता है, लात मार के उठाता है और फिर उसको बेड तक ले जाता है। फिर पूरा एपिसोड बड़ी बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, एकदम याद आ जाती है जैसे बैटमैन वर्सेस सुपरमैन देख रहे हो तो वैसा ही कुछ डार्क हो जाता है। वहीं जो रैनीस है और लॉर्ड कॉलिस है वो लोग डिस्कस कर रहे होते हैं कि ड्रिफ्टमार्क का आने वाला एयर क्या होगा। आपको बता दें कि जो rhaneyra के बेटे हैं रुसेलिस, उसको ही ड्रिफ्टमार्क का एयर होना चाहिए, बट क्योंकि उसकी जो लेजिटिमेसी है वो क्वेश्चन में है, क्योंकि उस सबको लगता है कि वो हार्विन स्ट्रॉन्ग का बेटा है जो कि वो है भी, तो इस वजह से उसका एयर की भी बातें चल रही होती है। तो वही डिस्कस क्या होता है, जो रैनीस होती है वो चाहती है कि बेला बने एयर, बट लॉर्ड कॉलेज बोलता है कि नाम ज़्यादा चलता है खून से ज़्यादा, तो ये डायलॉग मारता है कि नाम ज़्यादा चलता है खून से ज़्यादा, और लॉर्ड कॉलेज बोलता है कि रुसेलिस ही बनेगा। वहीं डेमन और rhaneyra बातचीत कर रहे होते हैं समुद्र के पास, ये आपको पैरेलल दिखता है वही वाले एपिसोड का जब लेनल और आपका rhaneyra बात कर रहे होते हैं ड्रिफ्ट मार्क में बीच के पास, और फिर rhaneyra अभी भी थोड़ा गुस्से में होती है डेमन से कि कैसे वो उस दिन छोड़ के चला गया था उसको ब्रॉथल में। डेमन कहता है कि उसने उसको छोड़ा नहीं था बल्कि उसे बख्श दिया था, उसका ये कहने का मतलब होता है। फिर rhaneyra उसे किस करने लगती है और वो उसको फिर डायलॉग मारती है कि she is no longer a child, यानी कि अब जो चाहे उसके साथ आप कांड कर सकते हो। और फिर वो लोग किस करना स्टार्ट कर देते हैं, मेक आउट करते हैं, then they have sex, और वो लोग जो चीज़ पहले कंज्यूमेट करने वाले होते थे अब वो कंज्यूमेट करते हैं। वहीं जो एलिसेंट का छोटा बेटा है एमन, इस एपिसोड में उसके साथ बहुत भयानक भयानक चीज़ें होने वाली हैं और वो एक तरह का लाइक स्टील करेगा इस पूरे एपिसोड को।
तो एलिसन का छोटा बेटा होता है, वो भी ऐसा लगता है कि कुछ ढूंढ सा रहा होता है और फिर उसे मिल जाता है लीना का ड्रैगन। लीना जो डेमन की वाइफ थी, अब एक्सपायर हो चुकी है, जिसका फ्यूनरल हो रहा था। तो उसका ड्रैगन वेगार जो इस समय सबसे बड़ा ड्रैगन है, उसको वो कंट्रोल कर लेता है, उसे राइड भी करने लगता है। और फिर एमन पहुंचता है किंग लैंडिंग, तो वहीं पे लेना की बेटी रहना और बेला और rhaneyra के बेटे जैसरिस और लुसेलिस का झगड़ा हो जाता है। दोनों आपस में झगड़ा वगड़ा करने लगते हैं और इसी बीच में जो लुसेलिस होता है वो एमन की आंख फोड़ देता है और ऑफकोर्स इससे एलिसन बहुत गुस्सा हो जाती है। भरी सभा में एगन एमन ये बोलते हैं कि rhaneyra के बेटे बास्टर्ड्स हैं और इससे ऑफकोर्स जो rhaneyra होती है वो गुस्सा में हो जाती है और अब rhaneyra भी उस वहाँ पे आ चुकी होती है। उसके बाद किंग बोलता है कि मैटर को सलटाओ, ये उसका कहने का मतलब होता है घर का मामला है, वो बहुत इंटरेस्ट नहीं ले रहा होता है। बट जो एलिसेंट होती है वो किंग को कहती है कि उसकी एमन की आंख कटी है तो वो भी एक आंख चाहती है और वो सर क्रिस्टन कॉल को ऑर्डर करती है कि रुसेलिस की आंख काट के आओ, बट वो नहीं जाता है वहाँ पे और किंग भी उसे मना कर देता है। तो एलिसन खुद ही चली जाती है एक डैगर लेके लुसेलिस की तरफ, तो rhaneyra इंटरवीन करती है और इसी बीच में दोनों के झगड़े में, डायलॉगबाजी में rhaneyra का हाथ कट जाता है और एलिसन के हाथ से डैगर छूट जाता है इस शौक में कि वो समझ जाती है कि उसको अंदाजा होता है उसने क्या किया। फिर ऑटो उससे मिलने जाता है, एलिसन को लगता है ऑटो उससे गुस्सा जाएगा इस कांड कर्मों कांड के बाद, बट जबकि वो खुश होता है कि अब फाइनली लगता है कि तुम चाहती हो कि तुम्हारा बेटा थ्रोन पे बैठे, तो एक तरह से ऑटो बहुत क्रीपी स्माइल देता है, वो खुश लगता है उससे। वहीं rhaneyra डेमन से पूछती है कि शादी कर लो मुझसे क्योंकि मैं ग्रीन यानी कि जो एलिसन की साइड है उनसे अकेले नहीं लड़ पाऊंगी। और फिर इसी एपिसोड के एंड में वो लोग शादी भी कर लेते हैं, बट इससे पहले डेमन ये कहता है कि मैं तब तक शादी नहीं कर सकता हूँ जब तक तुम्हारा हस्बैंड लेनर है। तो ये लोग धोखेबाजी से कुछ तिकड़म भिड़ा के लेनर को मार देते हैं और फिर हमें एंड में ये ट्विस्ट पता चलता है कि लेनर जो था वो एक्चुअली जिंदा है, वो मरा नहीं है। और फिर ये एपिसोड एंड हो जाता है। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।